तो आज मारे पास रेपोर्ट है नेपाली मीडिया की तरफ से कहा जा रहे कि नेपाली अवाम के लिए खुशी की खबर है नेपाल में ओयल के डिलिंग का काम जो है कम्प्लीट होने की तरफ जा रहे और तीन किलोमीटर ओयल डिलिंग का काम कम्प्लीट हो चुका है तो चलिए आपके साथ छेर करते हैं और आपको बताते के नेपाल में ओयल के डिलिंग का काम कब कम्प्लीट होने वाला है नेपाल में ओयल के डिलिंग का काम कैसे कम्प्लीट हो जकता है क्या इस ओयल के डिलिंग से नेपाल को फायदा होने वाला है रेलिंगर्दा दिखिये इस्ता बदार्त हरू जस्त रेडियो देस्त वासी मां खुशी। रश्मिन आवनु शुरुगर्वा आजको मुख्य विसेवस्तु। रेलिंगर्वा आजको मुख्य विसेवस्तु। रेलिंगर्वा आजको मुख्य विसेवस्तु। रेलिंगर्वा आजको मुख्य विसेवस्तु। आलसम चिनियार नेपाली करी साठी जानाको सम्खले डेलिंगर्वा आजको मुख्य विसेवस्तु। रेलिंगर्वा आजको मुख्य विसेवस्तु। रेलिंगर्वा आजको मुख्य विसेवस्तु। दैडेको पातुकाइस्तान तिन बर्ष देखी पिटुलियम पदाःखको अनुसुन्धान मा सकनेकरी चिनियार सरकाली सनदेचार नेज़नाइस फेब्ररी अठाइस मा सम्झाउता करेको थियो। सम्झाउता अनुसार काम नभाई बनी पुन समय वधी भपी एको थियो। सम्झेजार 24 लेब्ररी अठाइस मा सम्झाउता सक्नि देथियो। शुरु आत्मातिन बर्ष भित्र इन चलनक काम सक्नि करे सम्झाउता भाय को थियो। यहाँ चार से बर्ग किलमीटर स्यत्रफल मा पेट्रोलियें पदार्थ फुनसक्नि अनुमान बरियेको थुष। यहाँ चार पजार किलमीटर कहिदाईस्तम डेलिंग नुपने काम। रएको थियो। कुरुडा महामारेका कारण काम प्रोखियेको थियो। अहिले तेस्यलाइ डिरत्रता दियेको छ रदैलेक जेल्लामा पेट्रोलियें पदार्थ को काम तमा आतम भईदायेको। छिटे डिलिंग शक्किये मा पेट्रोलियें पदार्थ को मातरा था पाउन सक्किने। डेलिंग वर्दापनी पेट्रोलियम पदार्थ को अंडारन भेटीने काम अकीद गर देना रा अहले समा सबय महेनात खेरा जान छ र डेलिंग को काम सकनु परने काम छीटोलाई सकनु परने मुन्छ उहाले फन्नु भाय एदि डेलिंग आताव मा छोडियो भाने एसले कुने सकता पाउंदे न अथबा निचोड मा पुग न सकते न एसले एसको अनुसंधान गर राय काशों एसका पन हरुलाई जांच गर राय काशों उहाले फन्नु भाय उत्पादन कोम्पुनेर खल्च बड़ी लाकने आवस्तामा पनी उत्पादन का दिदैना निपल में पेट् पेटोलियमं पतार खल्च बण्ने पतल गाउन सकते न खानी इन्फेकिये पच्छी तेसको आख टेडि बेसले सणकुल्च तेसको अनुस्पची मात्रा उत्पादन करने कि नगर ने फन्ने नढढय भून्छ पंडार ठुला राय सब्ने मात्रे उत्पादन कुल्च भागले करते न, ती भागले पेट्रोलियम् पदार्थाकु मात्रा र पत्ती मात्रा माछ भन्ने पत्तला कमने मात्र हो, सरकारले कुने अन्ने कंपणी वास्चंस पलाई उत्पाधन कची मेबारी दिने छा, नेपाल सरकार खानी तथा भुगरब बिभागर जायनाची योरो पेट्रोलियम् पदार्थाकु अन्वेशनकला आखी यो नेपालमा भायको पधिवर्थ्यार खानी होईना, एचागी 24 पईताले सालमा बोरंको पहाउनीमा पेट्रोलियम् खानी खोजी गरिये गुथियो, थेति बेला सेल राइटा कमपणी बाट शाडए तीन किलोमीटर पेट्रोलियम् पदार्थाकु अन्वेट्टिये पची खोजी बंदा गरिये गुथियो, पते जैलेक मा पनी यस्ते होनेता हैना भन्ने प्रश्न उठीर आखोशा, पते यस्ते आशनका पनी गरिये गुथियो, निपालमा एति ठोलो लगानी अथवा एति ठोलो विकास को परेजनाले, पते यी बेश्मेच वन्नुपर्ने अवस्ताता होने हैना भन्ने पनी प्रश्न खडार पायको शाओ, देजाक मैतालिस साल मा मोरंपु वाहनी मा पनी पेट्रोलियम् पदार्था फजी करियेको थियो, उक्ता ठामा पनी पंती मा पनी 3000 मेटर भन्ना पड़ी बहिराई हां अंदा भनी, अथेवा ट्रेलिंग करदा भनी पेट्रोलियम् पर आत्र फेटीएको थियेन, के धैलेग सिलामा फेटीएर आता, भन्ने पनी प्रश्न खडा पैर्वायको शाओ, असिल्व शमाय दैलेेग सिलामा दिन पर्तितिन काम लें गीव्रता पैर पायर देलेक्सि लवाओ पेटोलियों पदार्था ले अत्यांता मात्रामा पर्भल सम्भावना पोखेपों फंद Eck celebrity ओलीगा एही इंजिनियरले तलास समेद गरैका राकाशं। अमिले सक दो छीटो निकालने प्रयाच परिदूराएकाशं। હામરો બલ્રબુદ્ધી અથવા હામરો સમેનત્રબાટવ કામ હય્વાએ કુશા परिजान बरने पूरा समेद आयको थ्यो नेपाल को विकास मा सभी हंदा ठूलो एउटा विकास को शलांको गति होना सक्सा दैलेक मा पेटुलियम पदार्थ निकलान सके अथबा निकालन सकनी हो भाने नेपाल मा अथा मात्रा मा पेटुल रायको केही बर्श अगारी खानित भुगर्ब विभागले अनसंधान गरता पनी पतरगा आयको थ्यो एशे गरी चीनिया जेवरोचिकल सर्वेटुलिये पनी येस छेत्रमा अथा मात्रा मा पेटुल रायको त्यस्वा निकालन सके नेपाली को विकास मा आर्थिक बेर्थितर चिटे हुने रा नेपाली ले अनने देशो रूसाप उने पनी सम्झोंता था गुलामी घर्रदार न परने समयत चीनिया बक्सरे बता आयको महत पुणन आक्सिल से भावरत पला कस्तला है डिगंतिन समय हीरड़ा सुने रसाथ इन भायव इसकला के धानेवा इस्तेश्ते नया ताजा खोजरी संदेश मर अब पर्यवर नकला गी मेरे पुकराटीवी पिठो ओलनाइट विलाइए आजरी सब्सक्राइब करी हमिसां को अब सब्सक्राइब अब सब्सक्राइब को पता है कि नेपाल में ऑलके डिलिंग का काम कपी जल्दी कंप्लीट होने वाला है क्योंकि नेपाल जिस तरीके से नेपाल के डिलिंग का काम कर रहा है कि नेपाल में ओलके का काम को सब्सक्राइब नंगैसे मिने जबर धागी है लेकिन अभी भी तीन किलोमेटर आयल केटलिंग का काम हो चुका है और एक किलोमेटर बाकी है इस तीन किलोमेटर में आयल का मिकदार जो है वो कहा जारे काफी ज्यादा है जिसको 50 सालों तक नेपाल इस्तिमाल कर सकता है सेल भी कर सकता है और दूसरे मुमालगों को दे भी सकता है चाहे वो फ्री में दे चाहे वो बेचे तो नेपाल इससे काफी माला माल होने वाला है अगर नेपाल इसको सेल करेगा अपने ही मुल्क में भी इस्तिवाल करेगा तो नेपाल में ओयल का जो या पेट्रोल का जुद और भी पैसे कम लगते हैं तो जिससे अब आहस्ता इस्ते से यह फाइदे की तरफ जाएगा और नेपाल में काफी ज्यादा आप ऑईल की तरफ देखने को जा रहा हूं यह काफी अच्छी चीजे नेपाल में ऑईल के ट्रिलिंग का काम जा है वह अच्छी तरीके से हो रहा ह और यह काम आगे की तरफ जा रहा है